नमस्कार, आप देख रहे हैं jiwan jine ki kla. आज के इस वीडियो में हम सभी हरितालिका तीज व्रत की कथा सुनेंगे। हरियाली तीज अभी गई है, वो श्रावण मास में थी, लेकिन हरितालिका तीज इस महीने यानी कि अगस्त में इक्कीस अगस्त को है। शुभ मुहूर्त और विधि हमने दूसरी वीडियो में बताया है, वो जा कर के आप देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। इस वीडियो में हम आपको कथा सुनाएंगे भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाने वाली हरितालिका तीज की, जो कि इस साल इक्कीस अगस्त को पड़ रही है। पति की लंबी आयु और सौभाग्य की प्राप्ति के लिए स्त्रियां और अविवाहित युवतियां मन मुताबिक वर पाने के लिए हरतालिका तीज का व्रत रखती हैं। स्त्रियां क्यों? क्योंकि सौभाग्यवती रहें, उनका सुहाग हमेशा जिंदा रहे, सही रहे। और जो युवतियां होती हैं, जो लड़कियां जिनकी शादी नहीं हुई है, वो इसलिए करती हैं कि उनको अच्छा वर मिले। जिस तरह से उत्तर प्रदेश और पंजाब के अलावा दिल्ली में देखेंगे आप तो चौथ मनाई जाती है, करवा चौथ मनाई जाती है, उसी तरह से बिहार और उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों में हरितालिका तीज का व्रत किया जाता है। सेम लगभग उसी प्रकार का होता है। सबसे पहले इस व्रत को माता पार्वती ने भगवान शिव के लिए रखा था। इस व्रत में भगवान शिव माता पार्वती के विवाह की कथा सुनी जाती है या उसको पढ़ा भी जाता है। जो आपको इजी लगे वो कीजिए। आइए अब हम आपको कथा सुनाते हैं कि ये कथा क्या है। पौराणिक मान्यता के अनुसार शिव जी ने माता पार्वती को इस व्रत के बारे में विस्तार पूर्वक समझाया था। माँ गौरा ने माता पार्वती के रूप में हिमालय के घर में जन्म लिया था। बचपन से ही माता पार्वती भगवान शिव को वर के रूप में पाना चाहती थीं और उसके लिए उन्होंने कठोर तपस्या किया। बारह सालों तक निराहार रह करके तप किया। एक दिन नारद जी ने उन्हें आकर के कहा कि पार्वती के कठोर तप से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु आपकी पुत्री से विवाह करना चाहते हैं। नारद मुनि की बात सुनकर के महाराज हिमालय बहुत प्रसन्न हुए। उधर भगवान विष्णु के सामने जाकर नारद मुनि बोले कि महाराज हिमालय अपनी पुत्री पार्वती से आपका विवाह करवाना चाहते हैं। भगवान विष्णु ने भी इसकी अनुमति दे दी। फिर माता पार्वती के पास जाकर के नारद मुनि ने सूचना दी कि आपके पिता ने आपका विवाह भगवान विष्णु से तय कर दिया है। यह सुनकर के पार्वती जी बहुत निराश हुई। उन्होंने अपनी सखियों से अनुरोध करके उसे किसी एकांत गुप्त स्थान पर ले जाने को कहा। माता पार्वती की इच्छा के अनुसार उनके पिता महाराज हिमालय की नजरों से बचा करके उनकी सखियां माता पार्वती को घने सुनसान जंगल में स्थित एक गुफा में छोड़ आईं। यहीं पर रह करके उन्होंने भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए कठोर तप शुरू किया, जिसके लिए उन्होंने रेत के शिवलिंग की स्थापना की। संयोग से हस्त नक्षत्र में भाद्रपद शुक्ल तृतीया का वह दिन था जब माता पार्वती ने शिवलिंग की स्थापना की। इस दिन निर्जला उपवास रखते हुए उन्होंने रात्रि का जागरण किया।
उनके कठोर तप से भगवान शिव प्रसन्न हुए। माता पार्वती जी को उनकी मनोकामना पूर्ण होने का वरदान दिया। अगले दिन अपनी सखी के साथ माता पार्वती ने व्रत का पारण किया और समस्त पूजा सामग्री को गंगा नदी में प्रवाहित कर दिया। उधर माता पार्वती के पिता भगवान विष्णु को अपनी बेटी से विवाह करने का वचन दिए जाने के बाद पुत्री के घर छोड़ देने से व्याकुल थे। फिर वह पार्वती को ढूंढते हुए उस स्थान तक जा पहुंचे। इसके बाद माता पार्वती ने उन्हें अपने घर छोड़ने का कारण बताया और भगवान शिव से विवाह करने के अपने संकल्प और शिव के द्वारा मिले वरदान के बारे में बताया। तब पिता महाराज हिमालय भगवान विष्णु से क्षमा मांगते हुए भगवान शिव से अपनी पुत्री के विवाह को राजी हुए। तो इस प्रकार से मनोवांछित वर की प्राप्ति हुई माता सती को, यानी कि माँ गौरा को, यानी कि पार्वती जी को मनोवांछित वर की प्राप्ति हुई। तभी से ये व्रत मनाया जाता है। कुंवारी कन्याएं इसलिए मनाती हैं क्योंकि उनको मनोवांछित वर मिले, और जो सुहागन औरतें होती हैं वो इसलिए मनाती हैं कि उनके सुहाग की रक्षा हो, उनका सुहाग अच्छे से सुहागिन रहें, वो सौभाग्यवती रहें। तो एक बार प्रेम से कमेंट में जरूर लिखिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय माँ पार्वती की। आज की इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही नई कथा नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं। तो नई कथा और नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए, मुझे बहुत खुशी होती है। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।